इसके बाद जाऊंगा पर्सनल एसेट स्लैश लाइबिलिटीज़ पे। अच्छा, पर्सनल एसेट स्लैश लाइबिलिटीज़ में सबसे पहले आपके पास आ रहा है एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी, और एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी के बाद आ रहा है कमर्शियल इंडस्ट्रियल रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी। तो अगर कोई आपके पास एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी है तो सिंपली प्लस पे क्लिक करके आप इसकी सारी डिटेल्स ऐड करेंगे। तो प्लस पे क्लिक करता हूँ तो ये प्रॉपर्टी की डिस्क्रिप्शन पूछ रहा है, प्रॉपर्टी का पूरा एड्रेस क्या है। तो जैसे हमारा आमतौर पे क्या होता है देहात में डाकखाना खास this this this, या आपका जो विलेज है, जो भी विलेज का पूरा नाम है, फिर उसके बाद तहसील का नाम है और डिस्ट्रिक्ट का नाम है, वो आप लिख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको आइडिया नहीं हो रहा तो आप रजिस्ट्री से भी देख के लिख सकते हैं। तो मेरा जो प्रॉपर्टी है, जो एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी है, जो मेरी ज़मीन है, ज़री ज़मीन, उसकी डिटेल मैं लिख देता हूँ। तो प्रॉपर्टी का एड्रेस आ गया, विलेज का नेम आ गया, और नीचे वो पूछ रहा है कि कमर्शियल है या रेजिडेंशियल है, हाउस है या फ्लैट है, एरिया और सिटी। तो मैं इसको एग्री लैंड लिख देता हूँ। इसके बाद जो एरिया वो लिख दूंगा, और लास्ट पे जो मेरा सिटी है, जो तहसील लग रही है, वो आप लिख दें। ऊपर विलेज का नाम आ गया और नीचे तहसील का नाम आ गया, और सिंपली सबमिट पे क्लिक करूँगा। तो जो मेरी लैंड है, जो उसकी वैल्यू है, वो लिख दूंगा जितने की मैंने बाई की। तो ये लैंड की वैल्यू आ गई और सिंपली कैलकुलेट पे क्लिक करूँगा। अच्छा, उसके बाद अगर आपने इनहेरिट की है लैंड, ये लैंड आपको अपने फादर से मिली और आपके फादर को उनके फादर से मिली या थ्रू सक्सेशन मिल गई, अल्लाह ना करे किसी के पेरेंट्स की डेथ हो गई और जो लैंड है वो उनको ट्रांसफ़र हो गई, तो सिंपली प्लस पे क्लिक करूँगा और जो प्रॉपर्टी का एड्रेस है वैसे ही वो ऐड कर दूँगा, प्रॉपर्टी की डिटेल ऐड कर दूँगा कि एग्री लैंड है या दूसरी है, then जो एरिया वो ऐड कर दूँगा, सिटी आ जाएगी या तहसील लिख दें, और आगे आप लिख देंगे इनहेरिटेड, क्योंकि ये इनहेरिटेंस है, आपको थ्रू सक्सेशन मिली है, तो सिंपली इनहेरिटेड आ जाएगी और सबमिट पे क्लिक कर देंगे। अब ये जो अब ये जो प्रॉपर्टी आपको थ्रू इनहेरिटेंस मिली है, इसकी वैल्यू ज़ीरो ही आ रही होगी, क्योंकि आपके बाप दादा ने आपको दी है, तो इसकी वैल्यू ज़ीरो आ रही होगी, इस पर आपका कोई भी एक्सपेंस इंकर नहीं हुआ। दूसरी बात, जो आपने एग्रीकल्चर लैंड खरीदी भी है वो सिर्फ कॉस्ट पे आ रही होगी। इसके अलावा जो आपकी वेल्थ स्टेटमेंट है, इसमें जितने भी आपके एसेट्स हैं वो सारे कॉस्ट पे आ रहे होंगे। सपोज कर लें कि आज वैल्यू मैंने जिस तरह एग्री लैंड की लिखी है पैंतीस लाख, अब अगले साल इसकी वैल्यू बढ़ के जो मार्केट वैल्यू है वो बढ़ के एक एक करोड़ हो जाती है। तो मैंने अपने एसेट्स को पैंतीस लाख पे ही रखना, मैंने उनको अप्रिशिएट नहीं करना, ठीक है ना, उसकी वैल्यू पैंतीस लाख ही रहेगी। अगर मेरे पास प्लॉट है, प्लॉट को मैंने कंस्ट्रक्ट किया और उसको घर बना लिया, तो उसकी वैल्यू को मैं एनहेंस कर सकता हूँ। अच्छा जी, मेरे केस में इनहेरिटेड नहीं थी तो मैं इनहेरिटेड को डिलीट कर दूंगा, कैलकुलेट पे क्लिक करूंगा अच्छा, उसके बाद नीचे चलता हूँ, कमर्शियल इंडस्ट्रियल रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी। अगर तो आपके पास कोई कमर्शियल प्लॉट है या कोई कमर्शियल शॉप या प्लाजा है तो वो आ जाएगा, इंडस्ट्रियल प्लॉट है वो आ जाएगा, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी आपके पास कोई घर है या प्लॉट है तो वो आ जाएगा। Simply as it is plus पे क्लिक करूंगा, एक प्रॉपर्टी पहले ही हमने ऐड की हुई है तो प्लस पे क्लिक करूंगा। तो एज it is जो भी आपका घर का एड्रेस है या प्लॉट का एड्रेस है, सपोज प्लॉट कर लेते हैं तो इसमें आप लिख देंगे plot number this, block number this, और जो आपकी सोसाइटी है उसका नेम आ जाएगा। और नीचे डिटेल में कंटेंट्स में आप क्या लिखेंगे, प्लॉट, then आगे आप लिख देंगे कितने मरले का है, पाँच मरला, और आगे सिटी का नाम आ जाएगा। तो एक प्लॉट ऐड कर लेते हैं और कॉन्टेंट्स में सेम प्लॉट आ गया, जितना मरला है वो आ जाएगा, और लास्टली जो आपकी सिटी है वो आ जाएगी। और सिंपली सबमिट पे क्लिक कर दूंगा। जितनी वैल्यू का आपका प्लॉट होगा वो आप लिख देंगे। तो ये देखें, पहले एक प्रॉपर्टी आ रही थी, अब मैंने प्लॉट भी ऐड कर लिया। सिंपली प्लस पे क्लिक करके अगर आपके पास कोई घर है तो प्लॉट नंबर की जगह आप हाउस नंबर लिख देंगे। कॉन्टेंट्स में सिंपली आप नीचे लिख देंगे रेजिडेंशियल और कमर्शियल ना भी लिखें, नो इशू, और हाउस लिख दें, मरला लिख दें, और जो सिटी है उसका नाम लिख दें। सिंपली सबमिट पे क्लिक करूंगा और जो वैल्यू होगी इधर लिख दूंगा। इसके अलावा अगर आपका घर इनहेरिटेड है तो सिटी के आगे इनहेरिटेड भी आप लिख देंगे, प्लॉट इनहेरिटेड है तो आगे आप कॉन्टेंट्स में एंड पे इनहेरिटेड लिख देंगे, जिस तरह ये हमने लिखा हुआ है, जिस तरह हमने लिखा था उधर एग्रीकल्चर के केस में। तो सिंपली मैंने आपको ये जो घर है और ये प्लॉट है ये सिर्फ दिखाने के लिए चेक किया था, इसको मैं डिलीट कर दूंगा। ये एग्रीकल्चर लैंड भी डिलीट कर दूंगा क्योंकि हमारे केस में नहीं आ रही, और कैलकुलेट और कैलकुलेट पे क्लिक करूंगा। अच्छा, इसके बाद बिजनेस कैपिटल। बिजनेस कैपिटल में दो चीज़ें आ जाती हैं। अगर तो सपोज कर लें आप सोल प्रोप्राइटर हैं, आप अपना काम कर रहे हैं और आप उधर से कैपिटल जनरेट कर रहे हैं, तो वो इधर प्लस पे क्लिक करके आप लिख देंगे। इसके अलावा अगर आपकी किसी कंपनी में शेयर्स हैं, निशात में हैं, आपके होंडा में हैं, आपके टोयोटा में हैं, किसी भी कंपनी में अगर आप स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड कर रहे हैं और आपने कंपनी के शेयर्स खरीदे हुए हैं तो वो इधर आ जाएंगे। प्लस पे क्लिक करूंगा और इधर लिख दूंगा जी शेयर्स इन जो भी कंपनी है। तो ये मेरे पास आ रहा है बिजनेस कैपिटल। तो बिजनेस कैपिटल आपने कहाँ से देखना है इसका क्लोजिंग बैलेंस, यहाँ तो अपनी एक्सेल की शीट से देख लें या बिजनेस एसेट्स लेस लाइबिलिटीज़ पे जाकर देख लें। तो एक्सेल की शीट पे चलता हूँ और जो मेरा क्लोजिंग कैपिटल था वन पॉइंट टू मिलियन, इसको कॉपी कर दूंगा और वेल्थ स्टेटमेंट में पेस्ट कर दूंगा। ये आपका एसेट है, जो आपका कैपिटल है ये आपका एसेट है, ये आपकी इन्वेस्टमेंट पड़ी हुई है बिजनेस में। तो आपने बिजनेस कैपिटल में जाके उसकी अमाउंट को ऐड कर देना है। तो सिंपली इधर पेस्ट कर दूंगा।
उसके बाद इक्विपमेंट नॉन बिजनेस, तो ये खाली रहने दें। Animal non business, animal non business में आपका आ जाएगा अगर आपने सपोज कोई दो तीन मवेशी रखे हैं दूध के लिए, आपने कोई घोड़ा शोड़ा रखा हुआ है या आपने कोई कुत्ता शुत्ता रखा हुआ है एक्सपेंसिव नॉन बिजनेस पर्पजेज के लिए, तो उसकी डिटेल आप इधर आ जाएगी। सपोज अगर आपने कोई गाय भैंसें रखी हैं दो तीन अपने दूध के लिए, तो उसकी वैल्यू आ जाएगी दस लाख पंद्रह लाख जितनी भी आपकी वैल्यू है। अगर आपने कोई घोड़ा शोड़ा रखा हुआ है तो उसकी वैल्यू आ जाएगी। नीचे चलता हूँ। सब्सिक्वेंटली अगर आपने किसी को उधार दिया हुआ है, debt non business advance slash debt slash deposit slash prepayment receivable slash security, अगर आपने किसी को एडवांस दिया हुआ है, किसी को लोन दिया हुआ है, उसकी डिटेल आ जाएगी। इसके अलावा अगर आपने किसी को डिपॉजिट दिया हुआ है, प्री पेमेंट की हुई है, प्री पेमेंट किसके अगेंस्ट, सपोज कर लें अगर आपने कोई प्लॉट लिया हुआ है और प्लॉट के अगेंस्ट अगर आप किस्तें वगैरह पे कर रहे हैं, इंस्टॉलमेंट्स पे कर रहे हैं, तो उसकी डिटेल भी इधर आ सकती है। और इसके अलावा जो प्लॉट है, प्लॉट की डिटेल्स हम नीचे भी ऐड कर सकते हैं एनी अदर एसेट्स में। तो इधर आपने याद रखना है कि अगर आपने किसी को उधार दिया हुआ है या किसी को आपने कोई सिक्योरिटी दी हुई है, सिक्योरिटी किस मद में सपोज कर लें अगर आपने कोई घर रेंट पे लिया है और उसके लिए आपने एडवांस में उसको सिक्योरिटी पे कर दी है, यूजुअली हम दो या तीन माह की जो सिक्योरिटी है वो पे करते हैं, तो उसकी डिटेल आ रही होगी। तो डेट को ऐड करने के लिए सिंपली प्लस पे क्लिक करूंगा। इधर जिस बंदे को हमने उधार दिया हुआ है या जिसको सिक्योरिटी दी हुई है उसका C N I C number आ जाएगा, तो C N I C number लिख लेता हूँ पूरा, और कॉन्टेंट में देखें उसका नाम आ जाएगा, और आगे आप लिख दें, चाहे आप सिक्योरिटी लिख दें, सिक्योरिटी एडवांस लिख दें, या खाली एडवांस पेमेंट लिख दें, या लोन पेमेंट लिख दें, जो भी आपको ठीक लगे। मैंने लोन लिख दिया इस केस में, नाम लिखा और आगे लोन लिख दिया। तो ये देखें डेट में ये आ गया, debt, non business advance, debt, deposit, prepayments, receivable, security, और आगे C N I C, then उसका नेम और आगे डेट की टाइप आ गई, तो मैंने लोन लिख दिया। तो सिक्योरिटी डिपॉजिट या लोन उसकी अमाउंट इधर आ जाएगी। और इसके आगे जैसे ही आप अमाउंट लिखेंगे और कैलकुलेट पे प्रेस करेंगे तो ये देखें ऊपर वाले कॉलम में भी ये अमाउंट आना शुरू हो जाएगी। क्योंकि हमारे केस में डेट नहीं है, ये मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए ऐड किया, तो इसको डिलीट कर दूंगा। दोबारा कैलकुलेट पे क्लिक करूंगा। अच्छा जी, मोटर व्हीकल नॉन बिजनेस, अगर आपके पास कोई गाड़ी है, कोई बाइक है, तो उसकी डिटेल इधर आ जाएगी जो आपके नाम पे होगी। तो motor vehicle non business as it is, इसके आगे प्लस बना हुआ है, प्लस पे क्लिक करूंगा। आपकी गाड़ी का जो नंबर है वो इधर आ जाएगा, या बाइक का नंबर। जैसे हमारे केस में बाइक है तो बाइक का नंबर लिख लूँगा।
तो बाइक का पूरा नंबर आएगा एल ई डब्ल्यू टेन और आगे डैश के साथ जो भी अगला डिजिट है। उसके अलावा कॉन्टेंट्स में हम क्या लिखेंगे, कॉन्टेंट्स में हम सी सी लिख देंगे, जैसे बाइक के केस में सेवेंटी सी सी है या वन ट्वेंटी फाइव सी सी है, और आगे कंपनी का नाम लिख देंगे। तो सेवेंटी सी सी लिख दूंगा, आगे बाइक लिख दूंगा और आगे होंडा लिख दूंगा जो कंपनी का नाम होगा, और सिंपली सबमिट पे क्लिक कर दूंगा। तो ये जो बाइक है उसकी कॉस्ट आ जाएगी और सिंपली कैलकुलेट पे क्लिक कर दूंगा। अच्छा, उसके बाद आ रहा है प्रीशियस पोजेशन। तो जो प्रीशियस पोजेशन है, इधर आपकी ज्वेलरी आ रही होगी। ज्वेलरी में क्या आ रहा होगा, आपका गोल्ड आ रहा होगा, आपका सिल्वर आ रहा आ रहा होगा या आपका डायमंड आ रहा होगा। तो एज it is आप प्लस पे क्लिक करेंगे। प्रीशियस पोजेशन में नेचर ऑफ एसेट पूछ रहा है, तो नेचर ऑफ एसेट में आप ज्वेलरी लिख देंगे। और कंटेंट में क्या पूछ रहा है, गोल्ड है, क्या चीज़ है, तो गोल्ड होता है यूजुअली, गोल्ड लिख दूंगा। और कितने तोला है, तो दस तोला है मेरे केस में, तो दस तोला लिख दूंगा और उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर दूंगा। और जो वैल्यू होगी, जो मेरी परचेज प्राइस होगी, वो इधर लिख दूंगा। इसके अलावा अगर मुझे इनहेरिटेंस से मिला हुआ है, पेरेंट्स से मिला हुआ है, तो इनहेरिटेड कर दूंगा। और सब्सिक्वेंटली अगर मुझे ये वाइफ से मिला हुआ है शादी के वक्त, तो मैं इसके आगे तोला के आगे इधर डोरी लिख दूंगा। डोरी मतलब कि जहेज़ में मिला हुआ है। तो सबमिट पे क्लिक करूंगा तो ये देखें, ज्वेलरी गोल्ड दस तोला डोरी, यानी कि ये मुझे जहेज़ में मिला हुआ है और इस पर मैंने कोई कॉस्ट इंकर नहीं की, इस वजह से वैल्यू ज़ीरो आ रही है। जिस तरह ऊपर प्रॉपर्टी में इनहेरिटेंस आ रहा था, क्योंकि मुझे मेरे पेरेंट्स से मिल गई, मैंने कोई कॉस्ट इंकर नहीं की, तो इस वजह से उसकी जो परचेज वैल्यू है वो ज़ीरो आ रही है, क्योंकि मुझे तो उसकी कोई कॉस्ट नहीं पड़ी ना, चाहे वो एग्रीकल्चर लैंड थी चाहे वो प्रॉपर्टी थी जो मुझे एज एन इनहेरिटेंस मिली। तो ये जो गोल्ड है मुझे एज ए डोरी मिला, यानी कि एज ए जहेज़ मिला, मैंने कोई कॉस्ट इस पर इंकर नहीं की, तो इसकी वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी। तो हाउस होल्ड इफेक्ट में आपके जितने भी आपकी हाउस होल्ड आइटम्स हैं, फर्नीचर हो गया, तो इस तरह की जितनी भी आपकी चीज़ें हैं वो सारी हाउस होल्ड इफेक्ट में आ रही होंगी। घर का जितना भी सामान है, फर्नीचर हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, कुछ भी, उसकी आप सबकी वैल्यू जो है ये हाउस होल्ड इफेक्ट में डाल देंगे। हमारे केस में साढ़े सात लाख आ रही है तो आप इसमें डाल देंगे। पर्सनल आइटम, पर्सनल आइटम में आपका लैपटॉप, आपका मोबाइल, इस तरह की चीज़ें आ जाएंगी। तो मेरे केस में पर्सनल आइटम्स जो थी वो डेढ़ लाख की थी। और cash non business, cash non business को छोड़ दें, ये फिल वक्त बैलेंसिंग अमाउंट है, इसको मैं ज़ीरो कर देता हूँ। नीचे चलता हूँ। एनी अदर एसेट, कोई भी और टाइप का एसेट है जो ऊपर आप नहीं लिख सके, तो वो एनी अदर एसेट पे क्लिक करके आप इधर लिख देते हैं। तो प्लस पे क्लिक करूँगा और इधर लिख दूंगा कैश एट बैंक। जो मेरा करंट अकाउंट है, एक मेरे पास करंट अकाउंट है, तो जो उसका बैलेंस होगा वो इधर लिख दूंगा।
सिंपली कैलकुलेट पे क्लिक कर दूंगा। एसेट्स इन अदर्स नेम, अगर आपके पास एसेट्स हैं जो दूसरों के नाम पे हैं, सपोज एक हस्बैंड है, उसने प्रॉपर्टी खरीद ली अपनी वाइफ के नाम पे, तो वो अपनी रिटर्न में उसको डिक्लेयर करेगा कि जी ये जो एसेट है ये दूसरों के नाम पे है। वो भी आप प्लस पे क्लिक करके सारी डिटेल्स उसकी ऐड करोगे, हाउस नंबर या प्लॉट नंबर, उसके बाद ब्लॉक है, स्ट्रीट नंबर है, सोसाइटी का नेम आ जाएगा या सिटी का नेम आ जाएगा, और आगे आप लिख दोगे कि किसके नाम पे आपने बाई की है, जैसे वाइफ है या मदर है एंड सो ऑन। आगे आप लिख देंगे कि assets held in the name of wife या मदर या फादर या ब्रदर, जो भी है। इसको क्लोज करता हूँ। तो ये total assets inside Pakistan, Pakistan के अंदर मेरे इतने एसेट्स हैं चार मिलियन के। एसेट्स हेल्ड आउटसाइड pakistan, अगर मेरे pakistan के बाहर भी कोई एसेट्स होते, जिस तरह आजकल दुबई लीक्स का सीन चल रहा है, तो आप प्लस पे क्लिक करके अगर आपकी कोई दुबई वगैरह में प्रॉपर्टी है तो उसकी डिटेल्स आप इधर ऐड कर देते, और जो उसकी वैल्यू होती है वो आप पी के आर में यानी कि पाकिस्तानी रुपीज़ में इधर ऐड करते। Capital or voting rights in foreign company, जिस तरह हमने ऊपर लिखा बिजनेस कैपिटल में कि अगर आपने शेयर्स हेल्ड किए हुए हैं किसी कंपनी में तो वो उधर आ जाएंगे पाकिस्तानी कंपनी में। ऐसे ही अगर आपके किसी फॉरेन कंपनी में शेयर्स हैं तो उस वो आपके इधर आ जाएंगे, capital or voting rights in foreign company में। सिंपली आप प्लस पे क्लिक करेंगे और जिस भी फॉरेन कंपनी में आपके शेयर्स हैं उसकी डिटेल आप ऐड कर देंगे। नेम आ जाएगा, कंट्री का नेम आ जाएगा, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा, डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, जितने परसेंटेज आपने हेल्ड की हुई है शेयर्स की, इनकम डिक्लेयर्ड उस कंपनी की कितनी है और इनकम का टैक्स ईयर कौन सा है, तो ये डिटेल आ जाएगी। तो सिंपली इसको क्लोज करता हूँ। ये मेरे टोटल एसेट्स हो गए। इसके अलावा नीचे आ रहा है credit, non business, advance, borrowing, credit, deposit, loan, mortgage, overdraft slash payable. अगर आपने किसी पर्सन से लोन लिया हुआ है या किसी बैंक से लोन लिया हुआ है या आपका क्रेडिट कार्ड है तो ये उसकी डिटेल इधर आ जाएगी। तो सिंपली प्लस पे क्लिक करूँगा। अगर मैंने किसी बंदे से लोन लिया हुआ है तो उस बंदे का नाम आ जाएगा। अगर बैंक से लोन लिया हुआ है तो बैंक का एन टी एन ऐड कर दूंगा और कंटेंट में क्या लिखूंगा, जिस बंदे से मैंने उधार पकड़ा हुआ है उसका नेम आ जाएगा और बैंक के केस में बैंक का नेम आ जाएगा। सिंपली आगे टाइप ऑफ अकाउंट में मैं क्या लिख दूंगा, लोन, जो भी मेरी लोन लोन की टाइप होगी। क्रेडिटर में जो आपका बैंक है, आपके बैंक का एन टी एन आ जाएगा। अब बैंक का एन टी एन आप कैसे सर्च कर सकते हैं, अगर आप गूगल करें, सपोज मैं गूगल करता हूँ और इधर मैं लिख देता हूँ बैंक अल्फला एन टी एन, तो ये मेरे पास जो एन टी एन है ये देखिए नेशनल टैक्स नंबर ये आ जाएगा। तो सिंपली इधर से कॉपी करके इधर पेस्ट कर दूंगा और नीचे कंटेंट में पूरे बैंक का नाम लिख दूंगा, बैंक अल्फला लिमिटेड, और आगे जिस टाइप का मेरा लोन होगा। सपोज कर लें अगर मैंने गाड़ी लीज पे निकलवाई हुई है तो आगे लिख दूंगा कि कार लीज या जो भी मेरी लीज का नाम होगा। सबमिट पे क्लिक करूंगा और तीस जून दो हज़ार चौबीस को जितना भी मैंने लोन देना होगा, जितना भी मेरा लोन पेबल होगा उसकी डिटेल में ऐड कर लूँगा। तो अगर आपको नहीं आइडिया, इंडिविजुअल के केस में तो आपको आइडिया होगा कि आपने कितने पैसे देने हैं।
और कंपनी के केस में या बैंक के केस में आप आप बैंक से रीपेमेंट स्केड्यूल ले लेते हैं कि मेरा कितना बैलेंस जो है वो पेबल है तीस जून तक। इसके अलावा अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो क्रेडिट कार्ड की भी आप डिटेल्स इधर ऐड करेंगे। जिस तरह आप बैंक की डिटेल ऐड कर रहे हैं उसी तरह क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स भी आप ऐड करेंगे और आप बताएंगे कि जो आपकी लास्ट क्रेडिट कार्ड की ट्रांजैक्शन है उसका कितना पेबल आ रहा है। बाद मेरे जो पर्सनल एसेट्स थे वो कंप्लीट हो चुके हैं। अभी मैं जाऊंगा रिकंसिलिएशन ऑफ नेट एसेट्स पे। अच्छा, अगर तो आप अपनी income tax return first time file कर रहे हैं तो जो आपके नेट एसेट्स प्रायर ईयर हैं इधर जीरो आ रहे होंगे, इधर कुछ भी नहीं आ रहा होगा, इधर आप खुद ही जो है इंफॉर्मेशन फैच करेंगे। क्योंकि मैंने पिछले सालों की रिटर्न्स भी सबमिट की हुई है तो ये मेरी फिगर्स उसने ऑटोमेटिकली फैच की है। अगर मैं कैलकुलेट पे क्लिक करूं तो ये देखें मेरे पास वही फिगर दोबारा वापस आ गई। तो अगर तो आप फर्स्ट टाइम रिटर्न सबमिट कर रहे हैं तो जितना भी डिफरेंशियल होगा वो आप इधर डाल लेंगे। सपोज मेरे नेट एसेट्स करंट ईयर बन रहे हैं फोर मिलियन के, तो आप इधर नेट एसेट्स प्रायर ईयर में डालें थ्री पॉइंट एट मिलियन के, क्योंकि चालीस लाख के अभी मेरे एसेट हैं, पहले मेरे अड़तीस लाख के होंगे, तो कोई दो लाख का इंक्रीज आया होगा।
सबसे पहले मेरे पास आ रहा है net assets current year, net assets prior year और increase decrease in assets. Then आपके पास आ रहा है इनफ्लोज। तो इनफ्लोज में जो मेरी इनकम है, जो मेरा नेट प्रॉफिट था एक लाख बानवे हज़ार, वो कॉपी करके इधर पेस्ट कर दूंगा। तो simply tax chargeable slash payments पे जाऊंगा, then जाऊंगा कंप्यूटेशन पे, और ये जो एक लाख बानवे हज़ार एक सौ अठहत्तर है, ये देखें टैक्सेबल इनकम, इसको कॉपी करूंगा और वेल्थ स्टेटमेंट में जाके रिकन्सिलेशन पे जाऊंगा और income declared as per return for the year subject to normal tax में जाके इसको पेस्ट कर दूंगा। कैलकुलेट पे क्लिक करूंगा तो ये मेरी अनरिकनसाइल्ड अमाउंट आ रही है। अच्छा, एक और बात, अगर तो आप फर्स्ट टाइम रिटर्न सबमिट कर रहे हैं तो ये अनरिकनसाइल्ड अमाउंट में जितना भी डिफरेंस आ रहा होगा ये सारा आप मेंशन कर देंगे नेट एसेट्स प्रायर ईयर में। क्योंकि मैं पहले ही रिटर्न सबमिट करता आ रहा हूँ तो नेट एसेट्स प्रायर ईयर मेरा हर साल जो है रिटर्न खुद ही कैरी फॉरवर्ड कर देती है। पर्सनल एसेट्स स्लैश लाइबिलिटीज़ पे जाऊँगा और जो मेरा कैश नॉन बिजनेस है इसको ज़ीरो करता हूँ, कैलकुलेट करूँगा और जितना मेरा डिफरेंशियल है वो सारा कैश नॉन बिजनेस में ऐड कर दूंगा। वापस रिकन्सिलेशन ऑफ नेट एसेट्स पे जाऊंगा और ये चार लाख पचास हज़ार छः सौ सोलह इसको कॉपी करूँगा, पर्सनल एसेट्स स्लैश लाइबिलिटीज़ पे जाऊँगा और कैश नॉन बिजनेस में सारा डिफरेंशियल ऐड कर दूंगा और सिंपली कैलकुलेट पे क्लिक करूँगा। अच्छा, मेरी सारी डिटेल्स पूरी हो चुकी है। इसके बाद जाऊँगा रिकन्सिलेशन ऑफ नेट एसेट्स पे, नीचे चलता हूँ तो ये देखें डिफरेंस मेरा ज़ीरो आ रहा है। अब इसके बाद क्या करेंगे, ऊपर आता हूँ ऊपर आने के बाद आप जाएंगे एट्रीब्यूट में। एट्रीब्यूट में जाने के बाद सबसे पहले आपके पास आ रहा है बिजनेस सेक्टर। तो बिजनेस सेक्टर में आपके पास सेलेक्ट ऑप्शन आ रहा है, ये ड्रॉप डाउन है, इस पर क्लिक करूंगा और ये पूरी लिस्ट से आपका जो भी बिजनेस है, जो भी आपका बिजनेस सेक्टर है वो आप सेलेक्ट कर लें। तो अगर आपको नहीं समझ आ रही तो आप इधर अदर्स लिखें, तो अदर्स में जो भी आपके पास ऑप्शन आ रही है वो सिलेक्ट कर लें। तो मेरे केस में ट्रेडर अदर्स है तो इस पर क्लिक कर लूँगा। नीचे चलता हूँ। उसके बाद वो कह रहा है कि आपका रेजिडेंट स्टेटस क्या है, आप रेजिडेंट हैं नॉन रेजिडेंट हैं, तो सिंपली ये भी ड्रॉप डाउन है, इस पर क्लिक करूँगा और रेजिडेंट सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद ऊपर चलता हूँ, इसको सेव कर लेता हूँ। उसके बाद आप चलेंगे अटैचमेंट्स पे। अटैचमेंट्स में आपके पास दो ऑप्शन आ रही है, manufacturing and trading slash profit and loss account statements and then file and account. तो आपने manufacturing and trading slash profit and loss account जो है इसको आपने सबमिट करना है। तो सिंपली ऐड फाइल पे क्लिक करूँगा और जो मेरे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है सिंपली उसको सेलेक्ट कर लूँगा। तो जैसे ही मैंने डबल क्लिक किया ये मेरे पास फाइल अपलोड हो गई। इसके बाद आप एक दफ़ा सेव कर लें। Then मैं जाऊँगा सबमिट पे। सबमिट पे जाने के बाद वो कह रहा है कि चार डिजिट्स का पिन दें, तो चार डिजिट्स का पिन दूंगा और सिंपली सबमिट पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही मैंने सबमिट पे क्लिक किया रिटर्न मेरे सामने से गायब हो जाएगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि रिटर्न आपकी कहाँ गई है। तो जैसे ही आपने रिटर्न सबमिट की उसके बाद आप आएंगे कंप्लीटेड टास्क में, नीचे आ जाता हूँ और कंप्लीटेड टास्क में आने के बाद आप जाएंगे डेक्लेरेशन पे, थोड़ा नीचे आ जाएं तो ये देखें ये आपका आ रहा है पीरियड यकम जुलाई दो हज़ार तेईस से लेकर तीस जून दो हज़ार चौबीस। तो ये आपकी रिटर्न जो है ये सबमिट हो चुकी है। इधर रिटर्न की डिस्क्रिप्शन आ जाएगी, आपका नेम आ जाएगा, आपका सी एन आई सी नंबर आ जाएगा, ये पीरियड आ गया टैक्स ईयर दो हज़ार चौबीस, ड्यू डेट तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस। अगर आपने रिटर्न डाउनलोड करनी है तो इस आई पे क्लिक करेंगे, ये देखें, और इस पे क्लिक करने के बाद सिंपली प्रिंट पे क्लिक कर देंगे।
इसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं और अगर आप हमसे भी रिटर्न सबमिट करवाना चाहें तो आप रीजनेबल प्राइस में हमसे रिटर्न भी सबमिट करवा सकते हैं। सो ये था आज के लिए। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।